केंद्र सरकार की तरफ से union budget 2023-24 पारित होने जा रहा है। यह Budget 1 फरवरी 2023 से पारित किया जाएगा, लेकिन 1 फरवरी से ही कई बड़ी चीजें महंगी व सस्ती भी होने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं, कौन सी चीजें महंगी होने वाली है और कौन सी चीजें सस्ती होने वाली है। जैसे कि कपड़ा, मोबाइल, आभूषण और भी कई बड़ी चीजें हैं, कई बड़े सामान हैं जो केंद्र सरकार महंगे कर सकती है। तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा, तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। किन व्यक्तियों को कितना झटका लगने वाला है और दोस्तों जो भी चीजें महंगी होंगी उनका सीधा असर आम लोगों की जेब पर पड़ने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप जान लेते हैं कौन सी चीजें महंगी और कौन सी चीजें सस्ती होने वाली है। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पूरा भारत देश union budget पर निगाहें टिकाए हुए है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी द्वारा पांचवें Budget में क्या पारित किया जाएगा। जी हां दोस्तों, पूरा भारत देश इस Budget पर निगाहें टिकाए हुए है, क्योंकि दोस्तों इस Budget में काफी खास होने वाला है, यह वित्तीय मंत्री द्वारा भी जानकारी दी गई है। तो इसीलिए पूरा देश इस पर निगाहें टिकाए हुए हैं। और साथ ही आपको बता दें कि हर साल Budget में कई चीजें महंगी हो जाती है और कई चीजें सस्ती भी की जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि कौन सी चीज़ों पर रेट बढ़ने वाले हैं और कौन सी चीज़ें सस्ती होने वाली है। दोस्तों इन चीज़ों से आम आदमी की जेब पर ही फर्क पड़ने वाला है। इस बार भी कई बड़ी चीज़ें ऐसी होंगी जिनमें दोस्तों रेट बढ़ाए जा सकते हैं और काफ़ी चीज़ें सस्ती भी हो सकती है। दोस्तों मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रिक सामग्री, मोबाइल चार्जर, कपड़े, कई बड़े ऐसे सामान हैं जिनका रेट ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो चलिए हम आपको जानकारी देते हैं कि कौन-कौन सी वह चीज़ें हैं जो 1 फरवरी से महंगी हो जाएगी। यह Budget 1 फरवरी 11 बजे से पारित होने जा रहा है, जो कि वित्त मंत्री द्वारा पारित किया जाएगा।
तो दोस्तों आपको बता दें, सबसे पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको देना चाहेंगे, उसके बाद आपको पूरी लिस्ट दिखाएंगे कौन सी चीज़ें महंगी और कौन सी चीज़ें सस्ती होने वाली है। जीएसटी लागू होने के बाद ज़्यादातर प्रोडक्ट्स पर रेट जीएसटी काउंसिलिंग तय करती है। बजट में इन प्रोडक्ट्स में किसी तरह का बदलाव नहीं होता है। जी हाँ, आपने सही सुना है। आपको बता दें कि जो भी रेट्स होंगे वह ज़्यादातर जीएसटी लागू होने के बाद ही जीएसटी काउंसिलिंग ही तय करती है कौन सी चीज़ें महंगी होनी चाहिए और कौन सी चीज़ें सस्ती होनी चाहिए। वहीं दोस्तों, लेकिन बजट में कुछ संकेत जरूर दिए जाते हैं कि कौन-कौन चीज़ें महंगी हो सकती हैं, फिर भी अंतिम निर्णय काउंसिलिंग का ही होता है। वित्तीय मंत्री जीएसटी पर उपकर लगा सकती है और दोस्तों इसमें, इससे भी कई ऐसी चीज़ें हैं जो सस्ती हो सकती हैं और महंगी भी की जा सकती हैं। इसके अलावा कस्टम ड्यूटी या फिर एक्साइज, एक्साइज ड्यूटी में बदलाव करके भी कुछ चीज़ें, चीज़ों की जो कीमतें हैं उन पर दोस्तों असर पड़ सकता है। अब वह कौन-कौन सी चीज़ें हैं, चलिए उसके बारे में जान लेते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों पिछले बजट की बात करें तो पिछले बजट में दोस्तों council, plastic, leather, electronics items, auto parts, solar products, mobile charger, imported कपड़े, इंपोर्टेड कपड़े जो दोस्तों, और यहाँ पर रतन, एलईडी बल्ब, फ्रिज, एसी और शराब बजट में महंगे हुए हैं। यानी दोस्तों यह जो आइटम्स हम आपको बता रहे हैं, जो चीज़ें आपको बता रहे हैं, यह बजट 2022 में महंगी हुई थी। और दोस्तों इन्हीं चीज़ों पर बजट 2023 में, यानी कि जो बजट 1 फरवरी 2023 को पारित होने जा रहा है, इसमें भी यह चीज़ें और भी महंगी हो सकती है। वहीं दूसरी ओर दोस्तों जो सस्ती चीज़ें हो सकती हैं उसके बारे में भी बताया गया है। देखिए 2022 में जो चीज़ें सस्ती हुई थी वही चीज़ें अब की बार भी दोस्तों और भी सस्ती हो सकती है, यानी कि इन पर रेट केंद्र सरकार की तरफ से घटाए जा सकते हैं।
अब यही दोस्तों बताया गया है नंबर दो पर, यानी कि दूसरी तरफ जो सस्ती चीज़ें हैं वह दोस्तों नायलॉन के कपड़े, लोहा, स्टील, कॉपर आइटम्स, ये जो भी कॉपर के आइटम्स होते हैं वह सस्ते हो सकते हैं। सोना, चांदी और प्लेटिनम जैसे चीज़ें सस्ती हुई थी। तो इस बार भी इन चीज़ों पर दोस्तों जो प्राइस है वह घटाए जा सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि सरकार हर साल अलग-अलग फैक्टरों की जांच करके ये तय करती है किस सामान पर कस्टम शुल्क बढ़ाना है और किस पर नहीं बढ़ाना है। हमारे दैनिक सामानों के सस्ता या फिर महंगा होने में इस कस्टम शुल्क की बड़ी भूमिका होती है। तो अब की बार भी काफ़ी ऐसी चीज़ें होंगी जिनके रेट बढ़ा दिए जाएंगे और काफ़ी चीज़ें ऐसी होंगी जिनके रेट घटा दिए जाएंगे। सही प्रॉपर दोस्तों जानकारी तभी मिलेगी जब एक फरवरी जब एक फरवरी ग्यारह बजे दोस्तों बजट पारित किया जाएगा, तभी यह आप जान पाएंगे कि कौन सी चीज़ें महंगी होती हैं और कौन सी चीज़ें सरकार सस्ती करती हैं। तो अगर आप भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं किस चीज़ पर कितने रेट बढ़ाए गए हैं, तो दोस्तों आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि एक फरवरी से हम आपको तमाम जानकारी यह देते रहेंगे। ग्यारह बजे से जो बजट पारित किया जाएगा उसकी तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देते रहेंगे। तो आपसे हमारा निवेदन है कि आप कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर रखिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।